लोट्स में डिरेक्टोरेट नी टीमें बंगलवारे दिल्ली, मुंबई औने कॉलकता सेट नेशनल हेराल्ड ना सोल स्तलो पर दरुडा पाड़े हता सोनिय औने राहुल नी पूछपरश बाद आकारिवाही करवा मा आवी छे नेशनल हेराल्ड केस साथे संकला एला कथित मनी लॉंटरिंग मामले तपास करी रहे लेडी ए सोनिय गांदी औने राहुल गांदी नी लांबी पूछपरश बाद आ नवी कारेवाही करी छे 21 और 26 जुलाइना रोज इडी द्वारा सोनिय गांदी नी पूछपरश करवा मा आवी हती दिल्ली मा घणा स्तालो पर दरुडा उपरांद कोलकता आने अन्य घणा शेरों मा पन दरुडा पाडवा मा आवी हती सुत्रो नू कैबू छे के पूछपरश बाद इडी ने लाग्यू के आ केसमा दरड़ा पाडवा नी जरूर छे इडी नू कैबू छे के सौनिया गांधी राउल गांधी साइद घणा नेता ओया समगर केसमा दिवंगत नेता मोतिलाल वोरा नू नाम लिदू अतु आसिवाई घणा ट्रांजेक्शन नी बाद थे हती क्योंकि देश डेमाक्रसी और समिदान को स्विकार किया है और समिदान के मताबिक हम आपोजिशन पार्टियों को ऐसा डरा धमका के या उस पर उस पार्टि के जो पेपर जिस पेपर ने इस देश के आजादी में आजादी की लडाई में लड़ी है नाशनल हेराल्ड हो खोमी आवाज हो नवजीवन हो यह सारे पेपर उस वक्त शुरू किये थे प्रॉफिट मेकिंग नहीं थे नाइटीन थर्टी एट में शुरू गए सुप्रिपर है अजनेश्टिक देश बदले की भावना से इदी अपने प्रद्विंदियों को नाराज कर रही है उनको चाहती है कि किसी जूठे केस पर फसाए कोई सिल्खला जारी है हम इसका विरोट करते हैं और विरोट करेंगे लेकिन एक ची बता दे ना हम दढ़ने वाले ना चुपने वाले हम अंग्रेजों के सामने नहीं जुके और डरे तो इस सरकार से सब्सक्राइब बारा जवों पर समाचार चैनलों के माध्यम से पता चल रहा है कि रेड की जा रही है तो वहाँ पर जैराम रमेज जी कहते हैं कि हमें चुप कराने की साजिश है जैराम रमेज जी से पूछा जाना चाहिए कि यह जो पूरा का पूरा नैशनल हेरल्ड का मामला है जिसमें दो हजार करोड की सारवजनिक संपत्ति जिसमें दो हजार करोड की संपत्ति ज एक परिवार की जेब में डालने का जब कार्य किया गया तो UPA की सरकार थी जब एक कोर्ट ने संग्यान लेते हुए आपराधिक मामले सोनिया गांधी और राहुल गांधी पर दर्ज करवाने के आदेश दिये